Hello friends, welcome to my YouTube channel. हम लोग अपनी operatingsystems की सीरीज़ कंटिन्यू कर रहे थे, जिसमें हम pagereplacement algorithms वाला टॉपिक देख रहे थे। मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि हमारा एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और इसमें रह गया है, that is Belady's Anomaly in FIFO. FIFO मतलब यही हमारा first in first out pagereplacement algorithm की ही हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। बेसिकली ये Belady's Anomaly क्या है? Belady's Anomaly का मतलब Belady's Anomaly in FIFO मतलब जैसे हमने चार एल्गोज देखी इसमें FIFO, optimal, M R U and L R U. Means ये वाली जो ये Belady Anomaly है ये एक प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम सिर्फ हमारे FIFO में मिलती है हमें, हमारे ऑप्टिमल में भी ये प्रॉब्लम नहीं मिलती, ना ही एल आर यू में, ना ही एम आर यू में। ये प्रॉब्लम सिर्फ कहाँ पर आती है? हमारे FIFO वाले में आती है। ये Belady Anomaly है क्या? बेसिकली ये होता है if we increase number of frames then page faults also increases. ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारी pagereplacement algorithms में। क्या कह रहा है ये? If we increase number of frames in main memory then page faults also increases. Means देखो, खुद सोचो, अगर मीन्स हम पेज फ्रेम्स जो है, मीन्स जैसे इसमें हमें थ्री दे रखे हैं, अगर हम थ्री की जगह फोर कर देते नंबर ऑफ पेज फ्रेम्स, तो नॉर्मली क्या होना चाहिए? पेज फ्रेम्स बढ़ाने से हमारे जो ये पेज फॉल्ट्स आ रहे हैं यहाँ पर सिक्स, ये नॉर्मली कम होने चाहिए, क्योंकि भाई हम पेज फॉल्ट्स बढ़ा रहे हैं। It means हम अवेलेबिलिटी ज़्यादा कर रहे हैं ना मेन मेमोरी में पेजेस की। जब अवेलेबिलिटी हम बढ़ा रहे हैं तो पेज फॉल्ट्स ऑलरेडी कम हो जाने चाहिए थे, बट ऐसा हर किसी में होगा। एम आर यू में अगर आप ऐसा करोगे, भाई अगर हम ऐसा करेंगे एम आर यू में कि पेज फ्रेम्स बढ़ा रहे हैं तो हमारे पेज फॉल्ट्स कम होंगे। एल आर यू में भी पेज फ्रेम्स बढ़ाने से पेज फॉल्ट कम होंगे। ऑप्टिमल में भी पेज फ्रेम्स बढ़ाने से पेज फॉल्ट्स कम होंगे। But F FIFO pagereplacement algorithm ऐसी है इकलौती जिसमें पेज फ्रेम्स बढ़ाने के बावजूद हमारे जो पेज फॉल्ट्स हैं वो कम होने के बजाय उल्टा बढ़ जाते हैं। तो इसे हम कहते हैं Belady's Anomaly. यहाँ पे मैंने ये चीज़ करके नहीं दिखाई है, बट अगर आ, अगर हम आगे एग्जांपल्स देखेंगे ना, अगर हम अलग से इन्हें इम्प्लीमेंट करके देखेंगे, जैसे आप इसी में करके देख सकते हो, इसी में हम थ्री की जगह अगर फोर पेज फ्रेम्स ले लें अगर, तो हमारा क्या होगा, तो हमारे पेज फॉल्ट सिक्स की जगह हो सकता है सेवन हो जाए या एट हो जाए, मीन जितने भी मैक्सिमम होंगे, जैसे यहाँ पे सेवन है मैक्सिमम, तो हो सकता है सिक्स की जगह सेवन पेज फॉल्ट्स हो जाएँ। कम भी हो सकते हैं, बट मोस्टली कई बार केसेस ऐस, ऐसी बात नहीं है कम नहीं होते, कम भी हो सकते हैं।
बट ऐसे भी केसेस मिले हैं हमारे FIFO में जिसमें कि बढ़ जाते हैं हमारे पेज फ्रेम्स, जबकि ऐसा एक भी कंडीशन हमें और एल्गोज में देखने को नहीं मिला है। तो बेसिकली Belady's Anomaly से ही कहते हैं। ये कई बार यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में दो दो नंबर वाले क्वेश्चंस में पूछ ली जाती है कि Belady's Anomaly FIFO में क्या होती है। तो हमें बस ये थ्योरी ऐसी लिखनी होती है कि भाई नॉर्मली क्या देखा जाता है, नॉर्मली पेज फ्रेम्स बढ़ाने से पेज फॉल्ट्स कम होते हैं, but FIFO pagereplacement algorithm एक ऐसी टेक्निक है, एक ऐसी एल्गो है जिसमें पेज फ्रेम्स बढ़ाने के बाद भी पेज फॉल्ट्स बढ़ जाते हैं, जबकि औरों में ऐसा नहीं होता। तो इसी को हम Belady's Anomaly कहते हैं FIFO में। तो ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट था जो मेरे को एक बार बताना था कि Belady's Anomaly क्या होता है, तो यही कॉन्सेप्ट था। तो आज हमारा pagereplacement algorithm का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर होता है। इसके आगे अगर हमें टाइम मिलेगा तो हम एक दो एग्जाम्पल्स और देख लेंगे, गेट के प्रीवियस ईयर उठा के देख लेंगे कि हाँ भाई गेट में कैसे आए हुए हैं या यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में पहले कैसे आए हुए हैं क्वेश्चंस, वो हम देख लेंगे अगर पॉसिबल हुआ। वैसे कंप्लीट हो चुका है ये टॉपिक। सो आई होप अब तक क्लियर हुआ होगा। FIFO, L R U, optimal, M R U, ये इससे पहले हमने सी पी यू शेड्यूलिंग देखा था, वो भी देख सकते हैं। उसके भी हम क्वेश्चंस वगैरह ट्राई कर लेंगे। प्रीवियस ईयर करने से थोड़ा आइडिया लग जाता है कि कैसे होते हैं क्वेश्चंस हमारे cover. So thanks for watching my video.